छह बार की विश्व चैंपियन और 2012 ओलंपिक पदक विजेता मैरी कॉम ने मुक्केबाजी से संन्यास का ऐलान नहीं किया है। जी हां, इससे पहले उन्होंने संन्यास का ऐलान किया था, लेकिन इकतालीस वर्षीय मैरी कॉम के रिटायरमेंट की खबरें जब सामने आई, इसके बाद अब उन्होंने सफाई दे दी है। मैरी कॉम ने एक बयान जारी कर कहा है कि मीडिया के दोस्तों, मैंने अभी तक संन्यास की घोषणा नहीं की है और गलत तरीके से इसे पेश किया गया है। जब भी मुझे इसकी घोषणा करनी होगी, मैं खुद मीडिया के सामने आऊंगी। मैंने कुछ रिपोर्ट्स देखी हैं जिनमें कहा गया है कि मैंने संन्यास की घोषणा कर दी है, लेकिन ये सच नहीं है। मैरी ने आगे कहा, मैं 24 जनवरी 2024 को डिब्रूगढ़ में एक स्कूल के कार्यक्रम में भाग ले रही थी, जिसमें मैं बच्चों को प्रेरित कर रही थी। मैंने वहां कहा कि मुझमें अभी भी खेलों में उपलब्धि हासिल करने की भूख है, लेकिन ओलंपिक में उम्र की सीमा मुझे भाग लेने की अनुमति नहीं देती। हालांकि मैं अपने खेल को जारी रख सकती हूँ। मैरी कॉम ने अपने बयान में ये भी कहा कि वो अभी भी अपनी फिटनेस पर ध्यान दे रही हैं। जब भी वो संन्यास की घोषणा करेंगी तो सभी को सूचित कर देंगी। बता दें कि मैरी कॉम ने विश्व एमेच्योर बॉक्सिंग चैंपियनशिप को रिकॉर्ड छह बार जीता है। वो ऐसा कारनामा करने वाली विश्व की एकमात्र महिला मुक्केबाज हैं। इतना ही नहीं, मैरी कॉम सात विश्व चैंपियनशिप में से प्रत्येक में पदक जीतने वाली एकमात्र महिला मुक्केबाज भी हैं। इतना ही नहीं, साल 2018 में मणिपुर सरकार ने उन्हें उनके असाधारण प्रदर्शन के लिए मिथोई लीमा की उपाधि से सम्मानित किया। उन्हें पद्म भूषण, पद्मश्री, अर्जुन पुरस्कार और कई अन्य पुरस्कारों से भी सम्मानित किया जा चुका है। उनके जीवन पर आधारित एक Hindi biopic film Mary Kom 2014 में रिलीज हुई, जिसमें प्रियंका चोपड़ा ने मैरी कॉम के किरदार को निभाया था। उन्होंने 2012 लंदन ओलंपिक गेम्स में फ्लाईवेट इक्यावन किलोग्राम वर्ग में कांस्य पदक जीता था। वो 2014 में दक्षिण कोरिया के इंचियोन में एशियन गेम्स में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला मुक्केबाज बनी और 2018 राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण जीतने वाली पहली भारतीय महिला मुक्केबाज हैं। बता दें कि 2012 ओलंपिक मेडल जीतने के बाद मैरी ने अपने तीसरे बच्चे को जन्म दिया। इसके बाद वो एक बार फिर ब्रेक पर चली गई। इसके बाद उन्होंने अपनी वापसी की, पर दिल्ली में आयोजित 2018 वर्ल्ड चैंपियनशिप में यूक्रेन की हन्ना ओखोटा पर पाँच जीरो से जीत दर्ज की। एक साल बाद उसने अपना आठवां वर्ल्ड मेडल पदक जीता, जो किसी भी पुरुष या महिला मुक्केबाज द्वारा सबसे अधिक था। ऐसे में सबसे बड़ी खबर ये सामने आ रही है कि अभी मैरी कॉम ने खुद से रिटायरमेंट का ऐलान नहीं किया है और जितनी भी ये खबरें चल रही हैं उन्हें उन्हें नकार दिया है।